ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी कृष्णम हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारिधर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशिफल यह राशिफले 27 अक्टोबर 2022 गूरुवार का दिन है कार्तिक महा के शुकलबक्ष की द्वितिया तिथी रहेगी इस दिन भाई दूज का महा पर मना जाएगा जिसे भाई दूज या यम द्वितिया के नाम से जाना जाता है इस दिन भगवान चित्र गुप्त जी का भी विशेश पूजन अर्चन किया जाता है कलम दवात का पूजन इसी दिन किया जाएगा सभी बहने अपने अपने भाईयों के मस्तक पर तिलक इसी दिन करेगी शुब मोर्त एवं इस भाई दूज की कथा का वीडियो हमने अलग से प्रस्तुत किया है अगर आप हमारे आचैरे गुरुची चैनल यूट्यूब पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको ये वीडियो प्राप्त हो सकेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो दक्षिन दिसा में होंगे इसलिए दक्षिन दिसा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारणवस दक्षिन दिसा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो जीरा खाकर की यात्रा आरंप कर सकते हैं विशाखा नामक नक्षत्र होगा तथा तुला राशी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे राहुकाल की अगर हम बात करें तो दो पहर डेड़ बजे से शुरू होकर के तीन बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुब या मैंगलिक कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का नरणे आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अथवा के लेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के अगहम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जो की तुला राशी में वही चंद्रमा भी तुला राशी में मंगल ग्रह मिथुन राशी में, बुध ग्रह तुला राशी में, देव ग्रुब रहस पती जो की मीन राशी में, शुक्र ग्रह तुला राशी में, शनी देव मकर राशी में, राहु ग्रह में सासी में तथा केतु ग्रह तुला राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक रह गोचर के अनुसार वरशापकर ककन्या वरश्चिक मकर एवा मीन ये छे राशियां सबसे दिख्मागिशाली रिने वाली है दिन इनके लिए प्रसिद्ध होगा धन लाप के सांसाथ का रिक्षितर में उन्नती और प्रगती के भी उत्तम और उसर इनको प्राप तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस रासिगी पिछले कुछ समय से किसी के साथ चल रहे हैं खराप संबंदों में सुधार आएगा घर की सुक्स्विधाओं संबंदी कारियों में आपका विशेस योगदान रहेगा इस समय आर्थिक इस्तिती उचित बनी रहेगी भव पहले था कुछ लोग आपका गलत फाइदा उठा सकते हैं दो पहर के पश्चात ग्रहस्तितियां कुछ विपरित होगी तथा मन में कुछ नकारत्म विचार भी आएंगे जो आपको परिशान करेंगे इस समय अपने व्यवसाय में सिर्फ वर्तमान गतिविधियों पर आप के लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की इस समय कुछ धार्मिक सामाजिक था अन्य कारियों के प्रति आपका विशेस योगदान रहेगा अपको एक नई पहचान होगी किसी पारिवारिक मुद्दे में भी आपकी विशेस उपस्तिती रहेगी इस समय परिस्टितियों में सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिलेगा समय का सदुप्योग आपको करना चाहिए ध्यान रखे कि किसी नजदी की रिस्तिदार की वज़े से धन हानी संभा होग लेन देन करते समय लापरवाही बिलकुल न करे घर के बुजुर्गों के स्वास्त का विशेस ध्यान रखे यह समय किसी भी यात्रा करने के लिए उचित नहीं है करिक्षत्र में आई के साधनों में ब्रदी होगी इसके सांथी खर्च भी आपके बढ़ सकते हैं नजदी की मित्र की सला आपके लिए फायदे मन साबित होगी उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदिर में लाल फुल चडाना आपके लिए शुपल दाई साबित होगा आपका भगषाली अंक आठ होगा भगषाली रग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की आपका अधिक्तम समय अपने व्यक्तितों को और अधिक बहतर बनाने में व्यतित होगा विध्यारतियों को विध्या या सिक्षा के अनुरूप कोई न कोई नोकरी मिलने से उनकी चिंताएं दूर हो जाएगी धार मकर्म तथा अध्यात में गती विध्यों में आपकी रूची बढ़ेगी इस समय धन के लेंदेन संबंदी कोई नुकसान होने की स्थितियां बन रही है जिसकी वजह से स्वभाव में चिर्चड़ा पन रहेगा आपकी अधिकार पूर्ण वानी दूसरों को नाराज कर सकती है अपने स्वभाव को सहज वा नरम बना करके आपको रखना चाहिए आज कोई भी नया काम शुरू न करे तो ही बेतर है क्योंकि इस समय कोई भी महत्वपुर्ण नियनय गलत होने की वजह से नुकसान हो सकता है बहतर होगा कि वर्तमान परिसितियों पर ध्यान दे नुक्री पिशा वेक्तियों को काम की अधिकता की वजह से और टाइम भी करना पड़ेगा उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में चावल चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका बाडामी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आज परिवार के साथ साथ आप कोई ऐसा काम भी करेंगे जैसे आपको आगे चल करके फाइदा होगा खरिदारी होगी समय अच्छे से वितित होगा सभी सदस्यों के बीच हास परिहास तथा मनुरंजन भरा वातावरन रहेगा परिवारत था व्यवसाय के बीच बहतर तालमेल बना कर रखेंगे व्यस्तता के बावजूद सभी कार्य सहज तरीके से पूरे हो जाएंगे परंतु अपने विरोधियों की गटी विजियों को नजर अंदाज न करे आप किसी शड्यंत्र या गलत फिमी के शिकार भी हो सकते हैं किसी रिस्तदार या मित्र से कुछ कहा सुनी हो सकती है मन आपका व्यतित हो सकता है उपाई के रूप में भोजन के बाद मीथी वस्तु खाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा अब हम बात करते हैं सिंग राजी की आपका प्रभाव स्वाली तथा महत्वपूर्ण लोगों के बीच में कुछ समय व्यतीत करना आपके आत्मबलव कारिक्षमता में और अधिक व्रद्धी करेगा आपकी वाणी दूसरों के ऊपर एक छाप छोड़ेगी सामाजिक शत्र में आपके संपर्क का दाइरा बढ़ेगा कभी कभी ऐसा प्रतीत होगा कि भाग्या आपका सांत नहीं दे रहा है जिसकी वज़े से आपके आत्मुश्वास में कुछ कमी आ सकती है परंतु मनन करे कि आपको मैसूस होगा कि यह सिर्फ आपका वहम है लाभ के सुरोत कुछ कम रहेंगे मशीनरी खनपान से संबंदित व्यवसाय में बहतर आपको फाइदा होने का योग बन रहा है उपाई के रूप में घर के मंदिर में पीला फूल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की आपके उत्तम व्यक्तितों तथा प्रभाव साली वानी के प्रभाव से सामाजिक और पारिवारिक शेत्र में आपका रुत्बा बढ़ेगा आपका सम्मान बढ़ेगा आपके कुछ महत्युपूर्ण लोगों से संपर्क घनिष्ट होंगे दोस्तों तथा रिस्तेदारों के साथ मेल मिलाप से खुशी आपको महसूस होगी अपने आपको तरो ताजा आप महसूस करेंगे कुछ व्यक्तिकत कारियों के साथ साथ आपको निभाना होगा निवेशंबंदी मामलों में ज्यादा वैसा न लगाएं क्योंकि इस समय नुकसान के आसार बने हुए हैं उपाई के रूप में गाय को हरी घांस या हरी सबजी खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की दिन की शुरवात बहुत ही सुखद रहेगी आपके सभी सोचे समझे काम शांती पूर्ण तरीके से निपड़ जाएंगे तथा आपका विनम्र स्वभाव लोगों में तारीफ का कारण बनेगा ध्यत्मिक क्षित्र के प्रतियापका रुजान और अधिक बढ़ेगा परन्तु कभी कभी लापरवाही के वज़े से आप बैठे बिठाएं किसी मुसीबत में पढ़ सकते हैं आप पर कोई बदनामी का आरोब भी लग सकता है इसलिए इस समय बहुती समझदारी से काम लेन और उपाई के रूप में गरिब व्यक्ति को चने की डाल का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासेगी बच्चों के भविश्य को लेकर कुछ योजनाएं बनेगी तथा निवेश संबंदी कारियों में आपकी दिल चस्पी रहेगी दिल की बजाए दिमाग से काम करें हिम्मत और साहस के बल पर असंभाव कारी भी आसानी से संभाव हो जाएंगे भावता में आकर कोई भी गलत नरणय न करें किसी नजदी की रिस्तिदार से मामूली बात पर वैचारिक मदभेद हो सकते हैं इसके कारण संबंदों में खटास उत्पन हो सकती है कोई भी बाहरी व्यक्ति आपकी भावनाओं का गलत फाइदा उठा सकता है इस समय अत्याधिक सचेत रहने की आपके लिए आउशकता होगी और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि एक इलाइची आप खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई सावित होगा आप भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की आर्थी की सिती बेहतर रहेगी रुका हुआ या उधार दिया पैसा वापस मिलने से राहत मिलेगी तथा अपनी व्यभार कुशलता द्वारा किसी भी प्रकार का का प्रकाम निकालने में आप सक्षम रहेंगे किसी नजदी की व्यक्ती के घर जाने का अमंतरन आपको प्राप्त होगा पैसा आने के साथ साथ कुछ खर्चे भी तैयार होंगे कभी कभी मन में निराशावा नाकरात्मक विचार उत्पन हो सकते हैं ऐसे विचारों से आपको दूरी बना करके रखना चाहिए उपाई के रूप में लाल कुंकुम का तिलक लगाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भगशाली अंक साथ होगा भगशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आप अपनी योजना किसी भी प्र चार प्राप्त होगा जिससे घर परिवार में खुशियों का आगमन होगा और जो भी सूचना आपको मिले उससे नजर अंदाज न करे आपके लिए वह फाइदेमन साबित होगी उपाई के रूप में काले तिल गाई को खिलाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आप आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं कुम्ब राशी की आज हास पर यहास तथा मनुरंजन संबंदी कारियों में आपका समय व्यतीत होने से स्वयम को हलका फुलका और उर जावान महसूस करेंगे घर की जर्वत सं हो सकती है और उपाई के रूप में देवी जी के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुपलताई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका हारा होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज आपको अपनी छुपी हुई प्रत माता लक्षमी जी को पिला फूल चड़ाना आपके लिए शुपलताई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा तो मित्रो यहां बारा राशी का देनिक राशी भल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भा क्यों हुताड़ा ती जाथ होगा लिए करताई का है pur ज् Вас刃 को श्टाइबाольно प्यांग घल खर भागिवाटवा स्टाह डर रखशाबा है वागिशाए रखशाली में आपके relieved अटाटाट में वहाइड़ाट लिए गल